रेडियो डॉक्टर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जानती हूँ इंतजार होता है आपको इस शो का, क्योंकि आपके स्वास्थ्य से, आपकी बेहतरी से, आपकी खुशहाली से जुड़ा होता है ये शो। अब जब स्वास्थ्य की बात होती है तो चिकित्सा प्रणालियों की भी बात होती है और उसमें सबसे उत्तम, सबसे बेहतर और बहुत ही लोकप्रिय पाया जाता है ayurveda को। एक प्रणाली ऐसी जो प्राचीन और बहुत ही लोकप्रिय। तो चलिए आज का हमारा विषय इससे जुड़ा हुआ है, बात करते हैं कि बदलता हुआ मौसम है और उसमें ayurveda की क्या महत्ता है, कैसे उसको यूज कर सकते हैं और ये जो वेदर चेंज इफेक्ट करता है हमारे हेल्थ को, उसे ayurveda से हम कैसे लाभ उठा सकते हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं dr Reena Arora. बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
और चलिए तैयार हो जाइए अपने सवालों के साथ, और माध्यम वही है हमारा टेलीफोन नंबर्स आपको याद होगा, लेकिन नोट कर लीजिए ना जो नए लिसनर्स जुड़ते हैं हर बार आकाशवाणी के माध्यम से, two three four two one zero eight four and two three four two one zero eight zero, ये दो टेलीफोन नंबर्स हैं और व्हाट्सएप नंबर भी हमारे पास होता है आपके लिए nine eight six eight one zero seven zero seven zero. Radio doctor में आप सभी का फिर से तहे दिल से स्वागत करती हूँ मैं शैली भाषांजलि। आप सुन रहे हैं रेडियो डॉक्टर, welcome back. और हमारे साथ स्टूडियो में हैं ayurveda specialist dr Reena Arora. चूंकि ayurveda स्पेशलिस्ट हैं तो ayurveda से जुड़ी ही बातें होंगी। एंड सबसे पहला सवाल तो अब चूंकि बदलते मौसम की बात हो रही है, तो क्या बदलते मौसम के साथ हमारे लाइफस्टाइल में भी कुछ बदलाव होना चाहिए?
जी, जैसे जैसे मौसम बदलता है शरीर में भी कुछ चेंजेस होते हैं, फिजियोलॉजिकल चेंजेस होते हैं बॉडी में, तो उसके अकॉर्डिंगली हमारा डाइट, हमारी लाइफस्टाइल चेंज होना चाहिए।
हम्म हम्म
जै यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे, यानी जैसा वातावरण है वैसा शरीर में भी वो सब चेंजेस होते हैं। तो क्योंकि ठंड बढ़ रही है, शीत गुण बढ़ता है, तो वायु बढ़ जाती है अगर उसके अकॉर्डिंगली डाइट ना ली जाए और लाइफस्टाइल चेंजेस ना किए जाएं। तो इसलिए इस सीज़न में ऑयल जो है वो ज़्यादा यूज़ करना चाहिए कुकिंग में, सरसों का तेल, तिल का तेल और हैवी चीज़ें, हैवी डाइट्स इस सीज़न में ज़्यादा ले सकते हैं। और देर तक जागना ठीक नहीं है क्योंकि वायु कुपित होती है उससे। रिगरस एक्सरसाइजेज नहीं करनी चाहिए, बहुत लाइट डाइट्स नहीं लेनी चाहिए क्योंकि उनसे भी वायु बढ़ेगी। और वैसे भी इन दिनों में भूख अच्छी होती है सबको, रात लंबी होती है इसलिए मॉर्निंग में उठते ही भूख लगी होती है। तो ये कुछ चेंजेस हैं जो हमें इन्वॉल्व करने चाहिए।
हम्म एब्सोल्युटली। और भी हम डाइट के बारे में जानेंगे, लेकिन कई बार सुना है, ऐसा लोग कहते हैं और बड़े बड़े बुजुर्ग ज़रूर कहते हैं कि सर्दियां हैं, खूब खाओ, खूब पराठे खाओ, घी खाओ, मक्खन खाओ।
जी, यस यस यस,
<laughs> कहाँ पर रोक लगानी चाहिए फिर?
हाँ, रोक लगानी चाहिए। जब आपको जितनी भूख है उतना खाइए, हैवी डाइट्स लीजिए और एक्सरसाइज जरूर कीजिए।
राइट, हाँ, हम्म,
ये नहीं कि आप बस खाते जाएं और फिर कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ जाए और डायबिटीज़ भी हो जाए <laughs> तो फिर आप कहें कि मैडम ने बोला था कि आप रिच डाइट्स लीजिए।
जी जी, तो नियंत्रण काफ़ी आवश्यक है।
जी।
आप भी हमसे सवाल कीजिए two three four two one zero eight zero and two three four two one zero eight four, ये दो हमारे टेलीफोन नंबर्स हैं जिसमें आप फ़ोन कर सकते हैं।
यहाँ पर एक कॉल तो आ रहा है। ऑल राइट, जिनका कॉल लगेगा प्रथम उसको हम लेंगे प्रथम। फिलहाल हमारे पास एक मैसेज आया हुआ है, व्हाट्सएप मैसेज अनमोल राय का और उनकी मदर का, दोनों का इकट्ठे मैसेज आया हुआ है कि इनके हाथ पैर दोनों में सालों भर पसीना आता है, इवन इन विंटर्स, तो क्या करना चाहिए?
हम्म। हम्म। कई बार पसीना जो है एक प्रॉब्लम की वजह से आता है। पहले तो अभी मैं दो तीन चीज़ें बता रही हूँ, अगर उससे ठीक ना हो तो फिर किसी डॉक्टर को विजिट कीजिए। अगर आपकी बॉडी में जो स्वेद व स्रोत होते हैं ayurveda के अकॉर्डिंगली, उनमें कोई प्रॉब्लम है तब पसीना आता है, या पित्त बढ़ा हुआ है तब भी पसीना आता है, तो आप पित्त शामक कुछ चीज़ें लीजिए, यानी कि स्पाइसेस ज़्यादा ना लीजिए, गुस्सा मत कीजिए, मेडिटेशन कीजिए।
हम्म राइट
अगर इनसे कंट्रोल होता है तो ठीक है, otherwise you should visit a doctor.
right आपने बहुत अच्छी बात कही कि मतलब मन को भी ठंडा रखिए, गुस्सा मत कीजिए, because as you said even earlier कि जितना जो वो फिजियोलॉजिकल मैनिफेस्टेशन हो जाता है साइकोलॉजिकल का।
जी। हम्म हम्म।
ऑल राइट, एक कॉलर हमारे साथ। हेलो, नमस्कार, आपको हमारी आवाज़ आ रही है? हेलो जी, कौन बोल रहे हैं?
हाँ हाँ हेलो।
अपना परिचय दीजिए सवाल।
जी हम वेस्ट बंगाल से इमदादुल बोल रहा हूँ।
जी बताएं, क्या सवाल है?
हाँ जी मैडम हमारा वाइफ को ठंडी में बहुत ठंडी लगता है इसके लिए कुछ उपाय है?
जी, ये ठंडी इसीलिए लगता है क्योंकि जो हम बात करने वाले हैं आज, जो डाइट्स लेनी चाहिए ठंड में, हैवी फूड लेने चाहिए, उड़द की दाल की पिन्नियाँ और अच्छा पेट भर के खाना खाना चाहिए, वो सब लीजिए। गर्म कपड़े पहनिए, अपने आप को कवर करके रखिए, बाहर ऐसे मत निकलिए, तो उनको ठंड नहीं लगेगी अगर ये सब कुछ करेंगे आप तो।
Thank you ma'am.
Welcome.
All right, और ध्यान से सुनिएगा, कुछ डाइट की बातें होंगी, कुछ लाइफस्टाइल की बातें होंगी इस बदलते मौसम में, तो शायद वो आपके घर के लिए कारगर सिद्ध हो जाए।
जी।
Thank you.
Thank you. और एक यहाँ पर मैसेज आया है चंद्रपुर से, भीमनगर तालुका चिमूर डिस्ट्रिक्ट से, कि इस बदलते मौसम में ayurveda का कैसे उपयोग किया जाए और इसको कैसे कितनी मात्रा में लिया जाए, कुछ हो जाए तो कुछ ऐसा बताएं। कुछ बहुत ही जेनेरिक सवाल है, लेकिन इनको क्या कहेंगे आप?
हम्म। जी, ayurveda को कैसे लिया जाए इसी के बारे में मैंने पहले बताया है कि आप पूरा सुबह उठिए, उठ के टॉयलेट वगैरह जाइए, उसके बाद बॉडी पे मसाज कीजिए।
हम्म हम्म
ये वो दिन है जिनमें बॉडी पे तेल लगाना बहुत ज़रूरी है। सोप डेली नहीं यूज़ करना चाहिए। कुछ लोग बहुत रगड़ रगड़ के साबुन लगाते हैं, वैसे ही ड्राइनेस हुई होती है स्किन में और जो हमारे नेचुरल ऑयल्स हैं वो डैमेज हो जाते हैं। इसलिए तेल लगाने के बाद उबटन लगाना चाहिए इस सीज़न में और उसको साबुन से नहीं उतारना चाहिए तेल को, उसको रब कर कर के आप उतारिए और देखिए आपको कितना अच्छा लगेगा। अगरू का लेप कर सकते हैं आप, इसका धूपन ले सकते हैं, मतलब कोई छोटा सा हवन कुंड डाल के रख के उसमें आप इसको रख सकते हैं, इसका धूपन यूज़ कर सकते हैं।
तो ये सब चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं। कितनी मात्रा मात्रा आप जैसे अगर आप मेरे से डाइट की मात्रा पूछे तो मैं बार बार यही चीज़ बताती हूँ कि डाइट आपको अपनी भूख के अकॉर्डिंगली लेनी चाहिए। डाइट की मात्रा कोई भी डिसाइड नहीं करेगा, वो आपका एपेटाइट डिसाइड करेगा, आपकी भूख डिसाइड करेगी कि आपको कितना खाना खाना है।
हम्म। शरीर की मांग के हिसाब से खाना है जैसा कि आप कह रही हैं।
जी।
एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हेलो,
हेलो।
आप अपना रेडियो बंद कर दीजिए।
अरे हाँ मैं मैं वो अपना बोल रहा हूँ कि इस ठंड के रूप में जो दुखावा पेन होता है तो उसमें क्या कर सकते ज़्यादा?
हाँ, जो पेन होता है, जो मैं वायु की बात कर रही थी, वो सर्दियों में बढ़ जाती है क्योंकि बाहर ठंड है। उससे बचने के लिए आपको गर्म कपड़े पहनने चाहिए, रोज़ पूरे शरीर पर तेल लगाना चाहिए और जो भी जैसे उड़द है, ये वात शामक है बहुत अच्छा। पुराने ज़माने से लोग उड़द की दाल की पिन्नियाँ सर्दियों में खाते थे तो ये प्रॉब्लम्स उनको कम होती थी। तो ये आप यूज़ कीजिए और अच्छे इसमें आप गुड़ के विकार ले सकते हैं, जैसे गुड़ की दूध का छेना ले सकते हैं, रबड़ी ले सकते हैं। यही वो सीज़न है जिसमें आप सबसे हैवी डाइट्स आपको पच जाएगी और आप उसको एंजॉय कीजिए, बट एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए साथ में।
हाँ। और धूप भी लेना चाहिए ना कि धूप भी?
हाँ, दूध ले सकते हो, ले सकते हो।
नहीं धूप धूप अपना वो तो धूप तो है ही धूप धूप।
धूप, जी।
धूप लीजिए आप, धूप तो सबसे इम्पोर्टेंट है, विटामिन डी मिलेगा उससे आपको और दर्दें कम होंगी।
हाँ हाँ थैंक यू शुक्रिया।
ऑल राइट, थैंक यू. और हम लोग बहुत ब्लेस्ड कंट्री हैं बिकॉज ट्रॉपिकल कंट्री और इतनी अबंडेंट सनशाइन है।
यस,
ऑल राइट, और ayurveda में इसका महत्व बहुत है मेरे ख्याल से।
बिल्कुल बिल्कुल।
ऑल राइट, एक सवाल आया है, नाम नहीं लिखा है कि अच्छा ये सवाल ayurveda से जुड़ा नहीं हुआ है, तो इस बार इस रेडियो डॉक्टर में हम सिर्फ ayurveda से जुड़ा हुआ सवाल ले रहे हैं और इस बदलते मौसम में किस तरह से आप उसका उपयोग कर सकते हैं। डाइट की बात बहुत हो रही है, कुछ और आप ऐड करना चाहेंगे? Diet in winters, light diet या फास्टिंग भी करें, हैवी डाइट लें, किस तरह से?
हम्म, फास्टिंग बिल्कुल ना करें और लाइट डाइट्स भी, कुछ लोग डाइट पे होते हैं, खाली सैलेड्स खाते हैं, स्प्राउट्स खाते हैं, तो ये सेहत के लिए इस सीज़न में ठीक नहीं है क्योंकि ये जो सीज़न है इसमें ठंड बहुत ज़्यादा की होने की वजह से भूख अच्छी लगती है।
हम्म, राइट,
तो जब आप पूरा बॉडी को जो डाइट जितनी चाहिए, न्यूट्रिटिव डाइट चाहिए और बॉडी उसको पचा सकती है, आप नहीं दे रहे हैं, तो होता क्या है, वो बॉडी पहले तो खाने को पचाती है, उसके बाद दोष पचाती है जो हमारे टॉक्सिन्स होते हैं, और उसके बाद टिश्यूज़ को पचाना शुरू करती है, यानी डिजनरेटिव चेंजेस होते हैं अगर आप प्रॉपर डाइट नहीं लेते हैं तो। इसलिए डिजनरेटिव चेंजेस को प्रिवेंट करने के लिए आपको प्रॉपर डाइट लेनी चाहिए। आप तिल का तेल इस सीज़न में यूज़ कीजिए कुकिंग में, क्योंकि वो वात शामक है और गर्म भी है, तो आपको पूरी एनर्जी भी देगा, एंटीऑक्सीडेंट भी है और जॉइंट्स को भी वो तर्पण करेगा उनका भी।
जी, एब्सोल्युटली। और विंटर सीजन शुरू होते ही बाहर इतने वेंडर्स आ जाते हैं जिसमें तिल का तिल और गुड़ से जुड़ा हुआ सामान देते हैं।
हाँ बिल्कुल, तिल बहुत अच्छे हैं इस टाइम।
ऑल राइट एंड उसका कुछ समय है, समय से जुड़ा हुआ है, कब खाते हैं, रात को, दिन को, जैसे तिल के लड्डू कई लोग खाते हैं।
उसको हाँ लड्डू आप मॉर्निंग में ले सकते हैं, इवनिंग में चाय के साथ ले सकते हैं, रोस्ट करके ले सकते हैं तिल आप ऐसे ही, तो किसी भी टाइम इसको ले सकते हैं आप।
हम्म हम्म हम्म। All right, the numbers to call are 23421080 and 23421084. Nine eight six eight one zero seven zero seven zero ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, आप जानते हैं। इससे ज़रूर जुड़िएगा क्योंकि इस वक्त हमारे साथ हैं Dr Reena Arora और Dr Reena Arora की पसंद का ये कैलाश खेर की आवाज़ में ये गाना।
Akashvani FM Rainbow.
Yes, absolutely are tuned in to radio doctor और रेडियो डॉक्टर एक ऐसा शो है जो आपके स्वास्थ्य की चिंता करता है और हमारे साथ एक्सपर्ट्स होते हैं। आज हमारे साथ Dr Reena Arora हैं। ayurveda की हम बात कर रहे हैं और Dr Reena, जहां ayurveda की बात होती है वहाँ कुछ ऐसी चीज़ों की बात होने लगती है कि ये लेना चाहिए कि नहीं, जैसे करेला कड़वा तो है लेकिन बहुत फायदेमंद है ऐसा कहा जाता है।
जी।
इस पर थोड़ा सा प्रकाश डालिए।
इस सीज़न में कड़वी चीज़ें नहीं लेनी चाहिए।
अच्छा।
देखिए सीजनल वेजिटेबल्स जो आती हैं ना, वो बहुत ईश्वर ने जो बनाया है, कुदरत ने वो सोच समझ के बनाया है। तो करेला इस सीज़न में नहीं आता, वो विंड समर्स की सब्जी है। तो जो पूरा साल सब्जियां आने लग गई हैं वो कोई अच्छी बात नहीं है। वो ग्रो तो करते हैं बट वो हेल्थ के अकॉर्डिंगली भी करेला इस सीज़न में एडवाइज नहीं है। जो भी सीजनल वेजिटेबल्स आ रही हैं उनको लीजिए। बथुआ आ रहा है वो बहुत अच्छा है, उसको लीजिए। और बाकी जो भी सीजनल बीन्स वगैरह आ रही हैं वो बहुत अच्छी हैं, उनको लीजिए। कैप्सिकम आ रही है, ये चीज़ें लीजिए आप। और एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी इसी से रिलेटेड कि जितने भी मधुर अम्ल लवण यानी मीठा, खट्टा और नमकीन, ये टेस्ट आप इस सीज़न में लें तो ज़्यादा बेटर है। नए अनाज लीजिए। वैसे बोलते हैं ना कि पुराने अनाज अच्छे हैं, बट ये जो विंटर्स का सीज़न है क्योंकि वो हैवी होते हैं तो इस टाइम आप नए अनाज ले सकते हैं।
राइट। हम्म हम्म
अदरक और लहसुन का सेवन आप ज़्यादा कीजिए। और एक ayurveda में हरितकी रसायन है, तो हरड़ को पिपली के साथ आप विंटर्स में लें तो ये बहुत फ़ायदेमंद एक उत्तम रसायन का काम करती है।
हम्म जी।
और जितने भी मिल्क प्रोडक्ट्स हैं वो जैसे मैंने पहले बताया था वो ले सकते हैं आप।
हम्म
और लाइट डाइट नहीं लेनी आपने।
ओके, ऑल राइट। बड़े ध्यान से सुनिएगा, बहुत पते की बात हो रही है यहाँ पे। और यहाँ पे एक सवाल आ गया है, ये आया है लखनऊ से वारिस अली खान का।
हम्म
इन्होंने लिखा है कि विंटर सीजन में अक्सर ऐसा हो जाता है कि खुजली हो जाती है इनको बॉडी में, छोटे छोटे दाने पड़ जाते हैं और फिर ठीक हो जाता है अपने आप बाद में।
हम्म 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 हम्म।
क्या करना चाहिए?
ये बीच बीच में नीम के बॉयल्ड वाटर से नहा सकते हैं, कोकोनट ऑयल बॉडी पे लगा सकते हैं तो ये ठीक हो जाएगा।
हम्म
स्पाइसेस ज़्यादा ना खाएं, मिर्चें ज़्यादा खाने से भी पित्त बढ़ने से प्रॉब्लम हो सकती है या ड्राइनेस की वजह से हो सकती है।
हम्म ऑल राइट। और ये संदीप महाजन जलगांव महाराष्ट्र से लिखते हैं कि 35 इयर्स के हैं, सर्दी के मौसम में घुटने में दर्द हो जाता है, ayurveda में कोई उपाय?
हम्म जी, घुटने में दर्द, जो मैंने वायु बढ़ने की बात मैं बार बार कर रही हूँ, वो वायु बढ़ती है ठंड में, अक्सर पुरानी दर्दें भी जाग जाती हैं जब ठंड बढ़ती है।
इसके लिए आप डेली उस पर ऑयल लगाएं ताकि उसको न्यूट्रिशन मिले और हल्दी वाला दूध पिएं, एक्सरसाइज करें और उड़द की दाल की पिन्नियाँ ले सकते हैं क्योंकि उड़द बहुत अच्छा वात शामक है और अगर इसके बावजूद ठीक ना हो तो प्लीज़ डॉक्टर को विजिट कीजिए।
एब्सोल्युटली। यहाँ पर अम, फिर डाइट की बात आ गई है। डाइट की बात तो हम करते रहेंगे जितेंद्र जी जयपुर के।
हाँ।
डाइट की बात आपने पहले भी की, आगे भी करते रहेंगे। इनको चाहिए फुल डे का डाइट, शायद वो टाइम टेबल में भरना चाहते हैं।
<laughs> ओके, चलो मैं ठीक है उसको बता देती हूँ।
हाँ।
इसमें जैसे विंटर्स में आ, मैंने पहले नहीं बताया, अब बता रही हूँ, चने का आटा एडवाइज्ड है, दिस इज़ वेरी गुड, आप इसको ले सकते हैं। तो चने के आटे की जितनी भी रेसिपीज़ हैं उसमें बेसन भी आ जाता है और चने का आटा भी है, तो उसमें आप उसके चीले बना सकते हैं, उसको आप पकोड़े बना के खा सकते हैं लहसुन डाल के पालक वाले। और सुबह से रात तक मैं एक रफ मील्स का वो प्लान बता देती हूँ। जैसे कि आपने सुबह परांठी ले सकते हैं, आप स्टफ्ड रोटी ले सकते हैं, चीला ले सकते हैं।
राइट
उसके बाद लंच से पहले आप फ्रूट्स लीजिए, लंच में दाल रोटी प्रेफरेबली, और चावल लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं साथ में।
जी।
और फिर उसके बाद रात को रोटी सब्जी, और रात को सोने के टाइम, सोने से थोड़ी देर पहले हल्दी वाला दूध। ये एक नॉर्मल प्लान है। लेकिन सुबह नहाने से पहले बॉडी पर तेल जरूर लगाएं, वो बहुत अच्छा है इस सीजन में।
आपने बहुत इसको दो बार बोला, इस पे इंसिस्ट किया, दैट मीन्स ये बहुत ही फायदेमंद होगा।
यस यस, तिल का तेल, ayurveda में तेल से मतलब तिल का तेल।
कौन सा तेल लगाना चाहिए? तिल का तेल। All right. लेकिन शुद्धता पर भी थोड़ा सा वो शंका होती है, बट फिर भी तिल का तेल कहीं से मिले, किसी भी अच्छे जगह से मिले, लेना चाहिए।
This is very good. जी हाँ, इवन न्यू बॉर्न बेबीज को भी कोई बहुत ज़्यादा ब्रांड वाले ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं, मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रही, only sesame oil is very good.
जी हाँ।
तिल का तेल बेस्ट है और इस पर स्टडी भी हुई हुई है कि ये बच्चे के लिए बहुत अच्छा है। तो आप देखिए जो बच्चा कितना एक्टिव हो जाता है मसाज करके, ऐसे ही हम लोग भी एक्टिव होंगे अगर डेली ऑयल लगाएंगे तो।
जी। ऑल राइट, तो इसका इंतज़ाम कर लीजिए क्योंकि यहाँ से हमें बिल्कुल निर्देश, आदेश और एक <laughs> एक बहुत ही जिसको कहते हैं ना प्रसिद्ध प्रणाली है और उससे निकली हुई सिद्ध बात है, तो इसको ज़रूर अपनाइएगा। And the numbers to call and pose your questions are two three four two one zero eight zero and two three four two one zero eight four. Radio doctor में बातों का सिलसिला हम आगे बढ़ाते ही रहते हैं ताकि कुछ भी ऐसी चीज़ जो महत्वपूर्ण है ayurveda में इस बदलते मौसम के हिसाब से वो छूट ना जाए। डॉक्टर रीना, आपने अभी कहा तेल लगाना बहुत आवश्यक है और अच्छा होता है।
हम्म।
क्या अच्छा होता है शरीर को इसके लिए?
जी, जो बॉडी में डिजनरेटिव चेंजेस होते हैं, जो वियर एंड टीयर होता है मसल्स में, जब हम मसाज करते हैं तो वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो सकता है, सर्कुलेशन इम्प्रूव होता है बॉडी का, इसलिए हमारी हेल्थ इम्प्रूव होती है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो इसीलिए मैं एडवाइस कर रही हूँ, आजकल लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स बहुत बढ़ रहे हैं, तो ये जो हम सीजनल रजीम की बात कर रहे हैं, अगर ayurveda के अनुसार सारे सीजन्स के रजीम को फॉलो करें, उनका डाइट और लाइफस्टाइल, तो बहुत सारे लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स हम प्रिवेंट कर सकते हैं।
हम्म। राइट।
ऑल राइट एंड क्विकली हम uh, ज्योति का सवाल लेते हैं। It's quite interesting. अदरक वाली चाय बहुत फेमस होती है, बहुत लोग खाते हैं, पीते हैं उसको, बंगालीज खाते हैं उसको।
जी। <laughs> ओके,
लेकिन यहाँ ज्योति ने लिखा है कि अदरक वाली चाय का क्या ये है, मतलब क्या कहते हैं ayurveda में उसके बारे में, पीना चाहिए या नहीं?
बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है इन्होंने।
हाँ।
अदरक वाली चाय इस सीजन में अच्छी है, लेकिन हमेशा नहीं पीनी। वो समर्स में लोग बहुत ज़्यादा अदरक डाल डाल के चाय पीते हैं, अदरक वाली चाय।
हाँ।
उस टाइम वो पित्त बढ़ाएगी और वो कईयों को जैसे नोज में से ब्लीडिंग होती है या बॉडी पे रैशेज हो जाते हैं तो वो प्रॉब्लम बढ़ेगी।
अच्छा। हम्म
इसलिए हमेशा अदरक वाली चाय नहीं। मैं फटाफट तीन चार चीज़ें बता देती हूँ इसमें।
हम्म
सौंफ वाली चाय पीरियड्स में, छोटी इलायची वाली चाय जिनको एसिडिटी की प्रॉब्लम है, जिनका पित्त बढ़ा हुआ है, और दालचीनी वाली चाय डायबिटीज के पेशेंट्स के लिए, और सौ बाकी जो अदरक वाली चाय है वो विंटर्स में।
हम्म हम्म हम्म।
इतना आप कर सकते हैं।
एब्सोल्युटली, हम रिपीट करेंगे उस बात को। हम स्वास्थ्य की बात कर रहे हैं, खुशहाली की बात कर रहे हैं, बेहतर जीवन की। Welcome back to radio doctor और रेडियो डॉक्टर में हम अपनी बात आगे बढ़ाते हैं। Doctor Reena Arora is sitting here. जितना जान सके, जितना समझ सके आपसे बेहतर होगा उतना। तो यहाँ पर हम कुछ सवाल ले लेते हैं। यहाँ पर व्हाट्सएप पे कुछ सवाल हैं।
जी।
इन्होंने लिखा है कि आजकल ब्लड प्रेशर इनका 140 हो जा रहा है और चलने में धड़कन तेज हो जाती है। 25 साल की उम्र है, उत्तराखंड के निवासी हैं कुलदीप।
हम्म। ठंड में जितने भी आ, मैं ये इनके लिए नहीं बोल रही, जनरल बात बता रही हूँ, हार्ट अटैक्स बढ़ जाते हैं विंटर सीजन में, और इसलिए जिसको भी बीपी की प्रॉब्लम है वो इसका ध्यान रखे, क्योंकि जो ब्लड वेसल्स हैं वो कंस्ट्रक्ट होती हैं थोड़ी सी ठंड की वजह से। अगर आप ये डाइट और लाइफस्टाइल जो हम बात कर रहे हैं वो फॉलो करेंगे तो आप ठंड से अगर बचे रहेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम कम होगी। और बीपी अगर आपका बढ़ रहा है तो आप उसकी मेडिसिन ज़रूर लीजिए, क्योंकि वो ज़्यादा बीपी बढ़ना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। और नमक कम कीजिए, सेंधा नमक लीजिए अपनी डाइट में, अनार लीजिए अपनी डाइट में।
जी। हम्म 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 हम्म। ऑल राइट, एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हेलो, नमस्कार। हेलो जी, आपको हमारी आवाज़ आ रही है? हेलो हेलो हेलो। ये इन्होंने फोन कहीं दूर से किया है, मुझे सिटी का नाम याद नहीं आ रहा है। हेलो, आप हमारी जी हाँ,
हेलो।
हाँ
कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैं महाराष्ट्र से बोल रहा हूँ, मुंबई से।
हाँ, मुंबई से।
मेरा बच्चे को सर्दी होता है
हाँ,
अच्छा, हाँ जी।
तो उसके बारे में कुछ सुनने का था।
ओके। कितने साल का बच्चा है आपका?
मेरा ब- मेरा छोकरा है पच्चीस साल का।
पच्चीस साल का। तो उसको ठंड लगती है बहुत ज़्यादा?
वो ठंड भी नहीं लगती, वो गैरेज में काम करता है, उसको एलर्जी हो गया है, वो पेट्रोल का मोटरसाइकिल का मैकेनिक है वो।
अच्छा, तो एलर्जी किससे हुई है, पेट्रोल वगैरह से या वो वहाँ के जो केमिकल्स वगैरह से?
नहीं मतलब वो गैरेज में काम करता है उसके वजह से जब तभी से उसको वैसा एलर्जी हो गया है।
अच्छा ठीक है। तो एक तो उसको आप हल्दी वाला दूध दीजिए। हल्दी बहुत अच्छा एंटी एलर्जिक है। आधा चम्मच हल्दी एक गिलास दूध में डाल के दीजिए डेली।
अच्छा।
और नीम के पानी से अगर वो नहाए तो ताकि जो कोई पॉल्यूटेंट्स उसकी बॉडी पे लगे हैं वो आराम आए उसको।
हाँ जी। अच्छा।
गिलोय डेली ले सकते हैं।
अच्छा।
और इसके अलावा भी अगर कोई दिक्कत हो तो फिर आप डॉक्टर को विजिट कीजिए और अदरक वाली चाय इन दिनों में आप दे सकते हैं उनको।
अदरक अदरक वाला क्या है?
जी।
अच्छा ठीक है। ठीक है जी नमस्कार।
ऑल ऑल राइट धन्यवाद आपका। नंबर्स हैं two three four two one zero eight zero and two three four two one zero eight four. ये दो टेलीफोन नंबर्स हैं जहां पर आप पूछ सकते हैं बदलते मौसम में ayurveda का उपयोग किस तरह से आप कर सकते हैं और कैसे बेहतर हो सकते हैं, स्वस्थ हो सकते हैं। And with that a song on our channel आपकी पसंद का लता मंगेशकर जी की आवाज़ में आपने ये गीत कहा था।
जी।
बहुत सुंदर कि जिंदगी में नूर रहे और खुशहाली रहे।
धन्यवाद शैली जी, सबकी जिंदगी में रहे।
<laughs> सबकी जिंदगी में रहे। और उसके बाद किसकी जिंदगी में क्या परेशानी है जो इस बदलते मौसम में हो रही है, ayurveda से क्या उपचार है, उसको बताने के लिए हमारे साथ Dr Reena Arora है और इस वक्त हमारे साथ उत्तराखंड से कोई जुड़ गई है।
हेलो।
हेलो जी। हेलो
जी बोलिए।
हेलो, हाँ जी मैम, तो इसके लिए ना मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि मैं जेल भी लगा रही हूँ और तो धूप वगैरह ना।
आप दोबारा बोलिए, अपना सवाल कीजिए, अपना नाम बताइए और सवाल कीजिए।
अच्छा अच्छा, सॉरी मैम। मैम मैं मैं उत्तराखंड से अफशा बोल रही हूँ। मेरी माता जी हैं पिछहत्तर साल की,
हम्म।
हम्म।
हाई बीपी की मरीज हैं वो। उनके घुटने में ना दो तीन दिन से ना दर्द हो रहा है, वो बैठ के ना खड़ी नहीं हो पा रही हैं वो सीधे घुटने में।
हम्म। हम्म। ऐसा है, इसके लिए एक तो आप आ, कोई भी पेन किलर ऑयल आसपास किसी डॉक्टर को दिखा के आ, ले सकते हैं, उसकी मसाज कीजिए।
हाँ जी।
एक सोंठ जो होती है खाने वाली, उसका आप लेप लगाइए और हल्दी वाला दूध दीजिए उनको।
जी। जी जी।
कोई भी दही, खट्टा, ठंडा ये समा चीज़ें उनको ना दीजिए। और अगर उसके बावजूद भी पेन ठीक ना हो तो फिर एक बार डॉक्टर को दिखाइए।
जी। अच्छा मैम, एक चीज और पूछनी थी, जैसे ये हल्दी वाला दूध, जैसे हाई बीपी की मरीज है इनकी तो दवाई चली तो रात में दे सकते हैं वैसे?
बिल्कुल दे सकते हैं, अभी इस सीज़न में ठंड है, इस टाइम दे सकते हैं आप।
अपने लिए भी हाँ जी मैम।
अभी ठंड का टाइम है इसलिए आप दे सकते हैं।
अच्छा मैम, एक चीज और पूछ रही थी मैं, क्या कहते हैं वो ये ये लहसुन अदरक का जो ये लहसुन का ये तेल जला के बनाते हैं सरसों का, ये भी लगा सकते हैं?
हम्म। तिल से करिए, हालांकि ये प्रॉपर तेल नहीं होता जो ayurveda के तेल हैं, बट ठीक है, आप अभी काम चलाइए इससे।
हाँ जी।
अगर नहीं फर्क पड़े तो फिर किसी डॉक्टर से प्रॉपर दर्द वाला तेल लीजिए आप।
अच्छा मैम, एक चीज अपने लिए भी पूछनी थी, मेरे पेट में मैं जो ना बहुत कब्ज रहता है मैम, मैंने ढाई महीने त्रिफला चूरन भी खाया रात को, तो मुझे कोई फर्क नहीं लगा मैम।
हम्म। हम्म। कब्ज के कई कारण हो सकते हैं, उसमें आप जौ का आटा इंक्लूड कीजिए अपनी डाइट में, अब तिल का तेल अपनी डाइट में ज़्यादा ऐड कीजिए, पालक, बथुआ ये चीज़ें लीजिए, अपना रूटीन ठीक कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए, पपीता खाइए, अमरूद खाइए।
जी जी।
जी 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 मैम, धन्यवाद मैम।
Okay, welcome.
बहुत धन्यवाद। और आजकल तो पूरी मार्केट बाजार is all green and it is so beautiful और खाना भी चाहिए इसको।
Yes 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 हाँ।
चलिए रेडियो डॉक्टर में जुड़िए आप हमसे, ज़रूर जुड़िए। और कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर आए हुए हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, लेकिन उससे पहले मैं आपसे, चूंकि आपने इसका इस्तेमाल किया जो आयुर्वेद में एक बहुत मुख्य है, वात पित्त कफ की बात आप करती हैं, उसके बारे में थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देंगे।
जी। जी जी जी।
हम्म
वात पित्त कफ तीन दोष हैं आयुर्वेद के।
हम्म
इसके बेसिस पे ही हमारे शरीर का प्रकृति बनती है।
हम्म
हर व्यक्ति का एक अलग प्रकृति होती है, उसके हिसाब से उसका ट्रीटमेंट होना चाहिए, उसके हिसाब से उसकी डाइट होनी चाहिए, उसके हिसाब से उसका लाइफस्टाइल होना चाहिए।
हम्म
पर्सनलाइज सिस्टम ऑफ मेडिसिन है ayurveda.
राइट
और जो सीजनल रजीम की हम बात कर रहे हैं, आयुर्वेद में सीजनल रजीम पे इतना ज़्यादा एम्फेसिस दिया हुआ है कि अब जैसे ये विंटर सीजन शुरू हुआ है, हेमंत ऋतु और शिशिर ऋतु हिंदू कैलेंडर के हिसाब से, इसमें जैसे मैंने बताया हमें रिच डाइट्स लेनी चाहिए, हमें बॉडी पे ऑयल लगाना चाहिए, हमें गर्म कपड़े पहनने चाहिए, हमें अंदर रहना चाहिए थोड़ा ताकि हमें ठंड ना लगे।
जी। हम्म
इसके बाद बसंत ऋतु आएगी, उसमें कफ दूषित होता है, सबको खांसी जुकाम अक्सर हुआ होता है क्योंकि जो कफ जमा होता है वो निकलना शुरू होता है जैसे ही गर्मी होनी शुरू होती है। उसमें वमन एडवाइस किया है आयुर्वेद में, यानी जितना भी एक्यूमुलेटेड कफ है बॉडी में वो निकले और आपको जितनी कफ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं वो हो जाएं। ये जरूरी नहीं कि ये पेशेंट्स को करवाना चाहिए, ये सीजनल रिजीम में मेंशन्ड है और ये हेल्दी लोगों के लिए भी है। अगर आप हर साल वसंत ऋतु में वमन करवाते हैं तो बहुत हद तक कोलेस्ट्रॉल, डायबिटीज, ओबेसिटी वगैरह की प्रॉब्लम्स को प्रिवेंट कर सकते हैं, क्योंकि जितने भी टॉक्सिन डिपॉजिट हुए होते हैं वो निकल जाते हैं। ये जो लोग बोलते हैं ना डिटॉक्स पी रहा हूँ मैं, डिटॉक्स कर रहा हूँ, ये एक्चुअल डिटॉक्स प्रोसीजर है जो मैं आपको बता रही हूँ।
जी जी।
और उसके बाद आती है ग्रीष्म ऋतु, उसमें वायु होती है, पित्त बड़ा होता है और उसमें हमें ठंडे आहार लेने चाहिए।
हम्म हम्म
ये नहीं कि आप उसमें भी मोमोज खा रहे हैं, स्प्रिंग रोल्स खा रहे हैं, बहुत स्पाइसी फूड्स ले रहे हैं, क्योंकि एसी में बैठे रहते हैं तो वातावरण को तो फील ही नहीं कर पाते ना।
हम्म हम्म ओके
वो सिक्सटीन डिग्री पे एसी चल रहा है तो आपको पता ही नहीं लगेगा कि बाहर कितनी फोर्टी फाइव डिग्री टेम्परेचर है।
हम्म
तो वो डाइट होनी चाहिए उस फोर्टी फाइव डिग्री टेम्परेचर के हिसाब से, क्योंकि बॉडी में चेंजेस उसके हिसाब से हो रहे हैं। उसके बाद जैसे वर्षा ऋतु है तो उसमें एनीमा एडवाइस किया है क्योंकि वायु कुपित होती है सबकी। और उसके बाद शरद ऋतु है उसमें विरेचन एडवाइस किया हुआ है क्योंकि स्किन डिजीजेस बढ़ जाती हैं, जिनको पित्त की प्रॉब्लम है, हाइपर एसिडिटी की प्रॉब्लम है, फॉलिंग ऑफ हेयर्स है, वो अगर आप नॉर्मल एक हेल्दी पर्सन हर साल शरद ऋतु में विरेचन ले या रक्त मोक्षण ब्लड लेटिंग करवाए थोड़ी बहुत या ब्लड डोनेशन करवाए तो आपको स्किन प्रॉब्लम्स नहीं होंगी और जितने भी पित्त से होने वाली प्रॉब्लम्स हैं उससे आप बच पाएंगे।
हम्म हम्म
तो इस तरह से वात पित्त कफ का सीजन्स के साथ बहुत अच्छा रिलेशन मेंशन किया गया है आयुर्वेद में, और इन डिजीजेस से बचने के लिए हमें ये लाइफस्टाइल और डाइट पूरी फॉलो करनी चाहिए।
जी। ऑल राइट तो और चूंकि आप ये कह रही हैं कि पर्सनलाइज सिस्टम है, तो एक डॉक्टर बता पाएगा कि आपका क्या एक है, प्रवृत्ति क्या है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। उसमें हमें बिल्कुल हम एक घंटा पूरा सब कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं उसमें, उसके बाद एनालिसिस करते हैं। ये सीसीआरएस गवर्नमेंट का भी एक सॉफ्टवेयर है जो डॉक्टर्स ही करते हैं उससे चेक, तब हम बता पाते हैं कि इसकी ये प्रकृति है।
जी। और एक सवाल सवाल आया है यहाँ पर कि ayurveda में डायबिटीज को पूर्ण रूप से ठीक कर किया जा सकता है कि उमेश सिंह देहरादून से पूछते हैं।
कर सकते हैं, ये मैं झूठा दावा नहीं कर रही हूँ।
हाँ।
अगर आप पूरा कहना मानेंगे, ayurveda के अकॉर्डिंगली डाइट, लाइफस्टाइल, मेडिसिन सब कुछ करेंगे, क्योंकि ये लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है तो ये ठीक हो सकती है। और मेंटली भी आप स्ट्रेस नहीं लेंगे, क्योंकि स्ट्रेस भी एक कारण है। मेडिटेशन भी कीजिए, मंडूकासन कीजिए, ये सब कुछ करें तो आपकी हेल्थ बहुत अच्छी रह सकती है और डायबिटीज आपका क्योर हो सकता है।
सर दर्द होता रहता है इनको विजय जी को करनाल से, तो ये क्या सर्दी से रिलेटेड होता है?
सर्दी से रिलेटेड हो सकता है अगर वायु बड़ा हो, लेकिन स्ट्रेस भी एक बहुत बड़ा कारण है, सिर पे तेल ना लगाना भी एक बहुत बड़ा कारण है, नींद पूरी ना होना भी एक कारण है, बीपी भी एक कारण है।
हाँ।
तो ये देखना पड़ेगा कि क्या फैक्टर है जिसकी वजह से इनका सिर दर्द होता है।
ऑल राइट, आप लगातार अभी हमारे पास समय है लगभग तेरह मिनट हमारे पास बचे हुए हैं रेडियो डॉक्टर में।
जी जी
Dr Reena Arora हमारे साथ है। मेरा नाम है शैली भाषांजलि, आपके सूत्रधार हूँ, इसलिए आपके सवालों को उन तक पहुंचाती हूँ। तो अभी आप अपने सवाल भेजते रहिए on two three four two one zero eight zero and two three four two one zero eight four. ये दो हमारे टेलीफोन नंबर्स हैं और हमारा व्हाट्सएप नंबर भी है nine eight six eight one zero seven zero seven zero. Welcome back to radio doctor. और अब बस एक, बस थोड़ा सा समय बचा है, लेकिन सवाल कई कई आ रहे हैं। यहाँ पे कुछ मैसेजेस आए हैं। ये देवेंद्र रावत का मैसेज है मेरठ उत्तर प्रदेश से कि इनकी पाँच साल की बेटी है, खांसी बहुत है दो दिनों से, इसका कोई उपाय बताइए।
हाँ
और उसके पहले उन्होंने ज़रा भागदौड़ वाली ज़िंदगी के बारे में कुछ फिलॉसफी लिखी है और उसके बाद ये भी कहा है कि पेट को स्वस्थ रखने के लिए हम क्या करें। तो पहले इनकी बेटी पर आते हैं।
जी, बेटी के लिए एक तो आप थोड़ा सा हल्दी डाल के एक तीन चार दिन या एक हफ्ता उसको थोड़ा दूध पिला सकते हैं, और उसको पैकेट्स, चॉकलेट्स, चिप्स ये सब चीज़ें मत दीजिए। आजकल बच्चे बहुत पैकेट्स और ये सब जंक फूड्स खाते हैं। घर का प्रॉपर ताज़ा खाना दीजिए, दही लस्सी खट्टा ठंडा ये मत दीजिए। अदरक का रस शहद में डाल के आप दे सकते हैं। काली मिर्च थोड़ी सी शहद में डाल के ये भी दो तीन बार दे सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपकी प्रॉब्लम इससे सॉल्व हो जाएगी, और अगर फिर भी ना हो तो प्लीज़ किसी डॉक्टर को दिखाइए। और जब ये पेट की समस्या आपने बोला भागदौड़ की ज़िंदगी में, ये जो इतनी देर से हम बात कर रहे हैं, अगर आप इस रूटीन को फॉलो करेंगे और मेडिटेशन जरूर कीजिए। सबकी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, फैमिली प्रेशर, वर्क प्रेशर, तो उस चीज़ों को प्रिवेंट करने के लिए, क्योंकि गट ब्रेन हेल्थ एक सुना होगा आपने कि दिमाग का बहुत रिलेशन है पेट से, तो अगर आप स्ट्रेस फ्री नहीं होंगे तो आपका पेट सेट नहीं होगा।
हम्म हम्म हम्म
तो इसलिए मेडिटेशन जरूर कीजिए अगर आप पेट ठीक रखना चाहते हैं तो।
हम्म हम्म एक कॉलर हैं हमारे साथ। हेलो, नमस्कार।
हेलो, कहाँ से बोल रही हैं, कौन बोल रही हैं, सवाल क्या है?
हेलो मैम नमस्कार। जी मैं विद्या मौर्य बोल रही हूँ, जैस मधुयापुर जिला अमेठी से।
जी बताइए।
जी मैं ये जानना चाहती हूँ कि जो आँख के नीचे काला काला हो जाता है ये क्यों होता है और क्या करें कि ना हो?
किसमें काला काला?
आंखों आंखों के नीचे काला काला
आंखों में।
जी आंखों के नीचे।
हो।
ओके, ये अक्सर फ्रूट्स वगैरह ज़्यादा खाइए, लिवर प्रॉब्लम्स की वजह से भी होता है। और बादाम का तेल आप वहाँ पर लोकली अगर मसाज करेंगे तो कुछ हद तक आपको ये हेल्प करेगा। और अपनी पेट साफ रखिए, पेट ठीक रखिए, खुश रहिए। इन चीज़ों का बहुत इंपॉर्टेंट इफेक्ट पड़ता है फेस के ग्लो पे। खाली मेकअप से या वैसे फेस में ग्लो नहीं आता। इंटरनल हेल्थ आपकी कैसी है इस पे भी डिपेंड करता है। तो ये सब चीज़ें करें, मुझे उम्मीद है। और जो हमने इतनी देर से हम बात कर रहे हैं डाइट की, उसको फॉलो कीजिए तो मुझे उम्मीद है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
Thank you ma'am.
Welcome.
Okay, आई ये कितनी खूबसूरत बात इन्होंने लिखी है। शैलेंद्र सुमन ये गांव घाट मढ़िया से, जिला मधुबनी से लिखते हैं कि मैं और मेरी माँ धान की कटाई कर रहे हैं और आप लोगों को सुन रहे हैं।
हाँ, अरे वाह, धन्यवाद धन्यवाद।
<laughs> और आकाशवाणी की पहुंच की भी दाद देनी होगी, किस तरह से लिसनर्स भी जुड़े रहते हैं उनके साथ।
बिल्कुल बिल्कुल। और ये किसान है हमें खाना देने वाले।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। तो ये अम, आपने अभी डाइट की बात की, आपने रिच डाइट की बात की, आपने बहुत सारी ऐसी चीज़ें बोली जिससे शायद diabetes, weight, you know, PCOD, इस तरह की बातें आ सकती हैं या नहीं?
बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है शैली जी आपने।
जी।
होता क्या है, जब हम डाइट छोड़ते हैं, बहुत लोग सैलेड्स लेते हैं खाली, या फ्रूट्स पे आ जाते हैं, या कुछ भी नहीं लेते हैं ऐसी प्रॉपर डाइट।
हम्म। हम्म।
एक आपने मान लो मैं एक कटोरी आपको पोहा खाने के लिए बोल रही हूँ, आप सिर्फ सुबह आपने सैलेड लिया, आपका पेट तो भरना नहीं है उससे, ना ही आपको सेटिस्फेक्शन होनी है, आप दस चीज़ें और खाओगे।
हम्म। हम्म। राइट। राइट। हम्म।
तो इसलिए वो सेटिस्फेक्शन और वो जो आपको बॉडी को न्यूट्रिशन इस टाइम चाहिए वो आप दीजिए उसको, तो आप बल्कि कम डाइट लेंगे कंपैरेटिवली उसके।
हम्म।
अगर जैसे मैं, मैं एक एग्जांपल देती हूँ, लेडीज़ या कुछ और लोग भी ऐसे करते हैं कि मैंने ब्रेकफास्ट छोड़ा हुआ है, मैं डाइट पे हूँ, तीन चार बिस्किट लेके चाय का कप लेके बैठ जाते हैं।
<laughs> जी।
एक बिस्किट में एक चपाती के बराबर कैलोरीज हैं, तो आपने चार रोटियां खा ली, लेकिन आपको सेटिस्फेक्शन भी नहीं हुई और आपका वेट भी बढ़ेगा। तो इसलिए प्रॉपर मील्स आप लीजिए और एक्सरसाइज कीजिए, प्रॉपर अपना रूटीन मेंटेन कीजिए, तो आपके ये प्रॉब्लम्स बल्कि ठीक होंगी।
हम्म।
ये जो उड़द की पिन्नियाँ जो मैं बोल रही हूँ, उड़द के वड़े पीसीओडी में एडवाइज्ड हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं जो लोग मोटे होते हैं या जिनका वेट ज़्यादा होता है पीसीओडी, उनको वीकनेस बल्कि ज़्यादा होती है। लोगों को लगता है कि ये बहुत हेल्दी है, लेकिन उल्टा होता है, क्योंकि उनके अंदर बल्कि न्यूट्रिशन की कमी होती है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए ये डाइट्स उनके लिए हेल्दी हैं अगर वो पूरा रूटीन फॉलो करें।
ओके, और एक चूंकि समय बहुत कम है, how and what time honey should be consumed, Jitendra Jaipur से पूछते हैं।
आजकल भी ले सकते हैं, बट रेनी सीजन में हनी जो है वो बेस्ट है।
हम्म।
ओके, तो अनूप कुमार लिखते हैं रांची से कि रिहाइड्रेशन, डिहाइड्रेशन, हाइड्रेशन एक्सेस, ये सारा जो ड्रिंकिंग वाटर है ना, ये आ, मतलब बहुत ज़्यादा फोकस होना चाहिए पानी पर क्या?
पानी पर बहुत ज़्यादा फोकस इस तरह से होना चाहिए कि आप अपनी प्यास के अकॉर्डिंगली पानी पिएं और अपने वर्क प्रोफाइल के हिसाब से पानी पिएं। अगर आप सारा दिन एसी के रूम में बैठे हैं और आप कहें कि मैं आठ लीटर या दस लीटर पानी पीऊं, तो उसकी उतनी नीड नहीं है ज़्यादा।
हम्म।
लेकिन अगर आप मान लो कोई मजदूर है और सड़क पे गर्मी का में काम कर रहा है तो उसकी नीड्स आपसे ज़्यादा हैं कंपेरेटिवली। और दूसरा प्रकृति पे भी डिपेंड करता है कि आपका कफ प्रधान है, पित्त प्रधान है या वात प्रधान है, उसके अकॉर्डिंगली भी ये डिसाइड होना चाहिए कि आपको कितना पानी पीना चाहिए। खाना कैसा खाया आपने, मान लो बहुत स्पाइसी फूड्स खाए हैं तो आप पानी ज़्यादा पियेंगे, आप अगर सिर्फ फ्रूट्स ले रहे हैं तो आप पानी बहुत ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं होगी। तो ये सब चीज़ें डिसाइड करेंगी, बजाय ऐसे मैं आपको बोलूँ आप छः गिलास पानी लीजिए या सात गिलास पानी लीजिए।
ऑल राइट, हमारे पास सिर्फ लगभग डेढ़ मिनट है और हमारे पास एक कॉलर हैं।
जी।
बहुत स्वागत है आपका, you the last caller of today show. बताइए नाम क्या है और क्या सवाल है?
दिनेश,
जी।
जैसे ही सर्दियां शुरू होती हैं तभी से ही पैर ठंडे रहने शुरू हो जाते हैं।
हम्म राइट।
तो ये क्या है? इससे वैसे नॉर्मल नॉर्मल मंथ में कुछ भी नहीं होता है और जैसे ही आता है और फिर कभी दो तीन दिन ठीक रहता है, फिर अचानक पैर ठंडे रहते हैं, जुराबे पहनो तो ठीक हो जाता है। ये किस चीज की कमी है?
हाँ, ठंड है, ये कमी नहीं है, ठंड है तो आप किसी भी बॉडी पार्ट को आप अनकवर्ड रखिए, वो ठंडा ही होगा। और सौ इसमें ऑयल लगाइए पैरों पे और सॉक्स डालिए, दैट्स इट.
फिर वही तिल का तिल का तेल।
Yes yes yes.
All right Dinesh ji, I think तिल का तेल would would work very well. All right, thank you very much. आप यहाँ पर आई और जब आती हैं तो आप ayurveda की इतनी, जिसको कहते हैं ना, वो एक हीरा जो है चिकित्सा <laughs> प्रणाली, उसकी बातें कह जाती है। कुछ कहना है चलते चलते? हमारे पास तीस सेकेंड।
बहुत खुशी होती है मुझे सुन के शैली जी, जब आप कहती हैं ayurveda एक हीरा है।
जी जी जी, अरे वाह,
अगर पूरी दुनिया इस हीरे को पहचान ले तो शायद कोई बीमार नहीं होगा।
हम्म,
पूरे काफ़ी सारे कंट्रीज प्रिवेंटिव मेडिसिन पे इसीलिए एक्सपेंडिचर ज़्यादा करते हैं। ayurveda एक आर्ट है लिविंग का, एक पूरा गाइड है ये आपको कैसे लाइफस्टाइल आपका होना चाहिए, क्या डाइट होनी चाहिए।
जी
तो जो हमने आज बात की है, अगर आप सब ये सब फॉलो करें तो आपको बहुत सारी बीमारियों से आप बच सकते हैं और स्वस्थ रहेंगे।
जी, all right, thank you very much. आप हमारे स्टूडियो में आई, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद।